मर जाएंगे, कट जाएंगे, मिट जाएंगे, देश के साथ गदारी नहीं करेंगे अब ये आसाम में जो एनरसी हुआ, बहुती दर्दनाक हुआ, मैं केवल चार उधारन आपके सामने रखना चाहता हूँ ये दिखाने के लिए, एक शक्स हैं दुलाल चंदर पॉल, बंगाली हिंडू हैं, पैंसक साल में हैं, पैंसक साल के हैं, इनको ग्यारा अक्टूबर द इनको इनके पास कागज नहीं थे, और कागज ना होते हुए, इनको दो साल पहले डिटेंशन सेंटर में बेज दिया, 11 अक्टूबर 2017 को इनको डिटेंशन सेंटर में बेज दिया, दो साल में इतनी बुरी हालत हो इनकी डिटेंशन सेंटर में, अभी 13 अक्टूबर 2019 को इन नर्सी लागो नहीं होना चाहिए यह कोई छोटी बात नहीं है ग्यारा राज्जे मतलब लगबग आधे भारत वर्ष ने कह दिया कि NPR और नर्सी लागो नहीं होना चाहिए मध्यपरदेश राजस्थान वेस्ट वेंगौल तमिल नाडू तमिल नाडू तो इनी के अपने पार्टनर हैं केरला आंधर परदेश आंधर परदेश और टेलन गाना दोनों इनी के कभी हाँ कभी ना कभी इनके पार्टनर होते हैं कभी नहीं होते हैं पंजाब पंजाब मे इनके पार्टनर हैं पुड़ू चेरी आज दिल्ली भी इसमें शामिल हो रहा है तो इन सब विधानसभाओं ने प्रस्ताव पारित कर दिये कि ये कानून पास नहीं होना चाहिए तो मेरी भी केंदर सरकार से हाथ जोड़ के विंती है कि इस पूरे NPR को और NRC को विड्रॉ कि आजाए और किसी भी हालत में इसको लागू नहीं किया जाए तो माने मंत्री जी द्वारा जो एक बात यहां पर आईवान को बताना चाहूंगा कि जब हमने सम्विधान को बनाया था जब बन रहा था सम्विधान और उस वक्त में कितनी गिरावट हो गई है जहनी तोर पर अखलाखी तोर पर तहजीवी तोर पर दिमागी तोर पर नफसियाती तोर पर जब सम्विधान का प्रियांबल बन रहा था अक्टोबर 17 1949 को मैडम तो उस वक्त केम पाठे रुकुन थे कौंस्टर्ड असम्बली के उन्होंने कहा था कि प्रियांबल की शुरुआत भगवा या खुदा के नाम से नहीं हो सकती पोटिंग हुई पोटिंग में केम कामच सा भार गए जब सम्विधान का प्रियांबल लिखा जा रहा था तो उसको भगवान खुदा के नाम से ही लिखा गया अब वो वो उंचाई और ये पस्ती देखिए आप कि एक खानून ऐसा बना पर बनाए जा रहा है मुझे शिकवा इस बात का नहीं है गम इस बात का नहीं है कि आपने मुसल्मान को नहीं रखा मुझे गम इस बात का है आप मत लीजिए किसी पाकिस्तान से मुसल्मान का ववानिस्तान से मुझे उस तो कोई मतलब ही नहीं है मेरे बुद्रगों ने ज आज इसलाम से मुसल्मानों से इतनी नफरत क्यों आखे बारण किया है हम इन्सान है इस मलक के बाइज़े शेरी है आखे इस नफ़रत का इस्द्यक्रिमिVer션 की वजह क्या है आप में आप मतली जो किसी को मैडम मैंने यह क्यूं कह रहां है बता रही है मैं जानना चाहूँगा हो मिनसे साब से कि इस बिल को NRC के नजर से देखने की जूरत है जो आसाम में NRC हुआ मैडम वहाँ पर 19 लाट लोगों के नाम नहीं आए जिस में से खुद महाँ के मंतरी कहते हैं कि 5,4,000 बंगाली हिंदू है मैं हो मिनसे जानना चाहरा हूँ कि सेक्शन 5 के तहद ये जो सेक्शन है ना मैडम सेक्शन 6A के तहद जितने बंगाली हिंदू है उन पर जो मुखदमा चलेगा वो अबेट हो जाएगा और किस पर मुखदमा चलेगा फॉरनर से बिलने से? मुखदमानों पर बताईए हो मिनसे साथ ये डिस्क्रिमेशन नहीं है आर्टिकल 14 फेल का होता है जहां पर मजब आ जाता है रीजनवल का महाँ पर सेल हो जाता है आप NRC आसाम के 5,4,000 बंगाली हिंदूों के लिए आप ये खनून बना रहे है और जब NRC हो जाएगा अगर अमिशा साथ का नाम नहीं आएगा और उन्गी के पार्टी के किसी एक मुसल्मान का नहीं आएगा तो C.A.B. के जिर अमिशा का नाम आ जाएगा मुसल्मान का नहीं आएगा ये इनकी साज़ी शाय के स्टेटलस बनाना मुसल्मानों को और मैडम मैं इसकी मजब्मत करता हूँ हमारा हाल आप ये करके रख दी है कि तूफान में किष्टी में तासुबियत की फिर्खा परस्ती के तूफान में बगएर मल्ला के हम किष्टी में डाल कर छोड़ कर साहिल पर बढ़कर सब तमाशा देख रहे मगर याद रखो ये तमाशा देखने वालो ये कष्टी साहिल को पहुँचेगी और इंशालला हम कष्टी जला कर जमूरी अंदास में अपने हकों आसल करेंगे ये एवान कोई समझने की जरुवत है तीसरी बात मैडम जो मैं आपके सामें रखना चाहूंगा के पियो के सर पियो के होमिनसेट साब अब ये क्यों बूज जाते है के वन थर्ड एरिया हंदुस्तान का चीन में है आप दर रहे हैं क्योंके कल अगर दलायलामा मर जाएंगे नया दलायलामा आएगा तो आप उसके लिए रोक रहे हैं कि अक्टिबट के लोगों में मुसल्मान नहीं है क्यों नहीं देते हैं आप दलायलामा आप इंतजार कर रहे हैं मैडम यही तो हम पुछ से चीन के बारे में क्यों नहीं रखते हैं क्यों डरने चीन से आप वन थर्ड एरिया चीन भारत का चीन में है और खुद होमिनिस्टर ने कहा था एकसाई चीन पर नहीं छोड़ेंगे अज़ आप छोड़ दिये इतना क्यों डरते चीन से आप क्या हमारे होमिनिस्टर ताब जानते है मुटी भाइनी को और वैं, पांच फी बात मेडम अफगानिस्तान की बात कर रहे यखिन है, आप जानते हैं तालेबान आएगा जब तालेबान आएगा तो आपको जरूरत है हजारा की, ताजिक की आपको जरूरत है भारत में ताके हम स्टेटिजिक कंट्रोल कर सकें मगर आपके खानून की वज़े से आप उन तमान ताजिक को उस्बेक को तालिबान जब हुकुमत करेगा अफगानिस्तान में आपका तो बॉज्ट काट चला गया यह आपकी सौचे यह आपका विजन है मुझे उम्मीद नहीं थी कि इतना बड़ा ब्लेंडर स्टेटिक सेक्यूरिटी के अंगल से आप लोग करेंगे अफगानिस्तान में सिख है मैं जानता हूँ तालिबान के जमाने में हमिनिस्ता साथ जानते है कि करंटी का पूरा मामला सिखों के पास था आज भी उन ी के पास है और क्या गैरंटी ले रहे हमिनिस्ता साथ कि पाकिस्तान को ना हिंधुस्तान के हिंदों से मतलब है ना पाकिस्तान से मतलब है वो घुसाएगा यहाँ पर आप कैसे रोकेंगे कि आप बताएंगे मैडम कि कितने लोग है जिन को आप सिटिजन्शी देने जारे नमबर बताईए स्टेट वाइस बताईए कहो कह रहे है मड़म और एक बात ये खानून जो बनाया जा रहा है इसलिए बनाया जा रहा है कि दुवरा पार्टिशन हो ये खानून तो हिटलर के उस खानून से ही बत्तर है उस खानून से ही बत्तर है कहां लाकर छोड़ दिया भारत को आप अगर आपने संभीधान परोग तिया था हम मुसल्मानों का गुना क्या है क्या मुसल्मान है मुझे पाकिस्तान समत लीजिए मगर इसलाम के तालुख से मुसल्मानों के तालुक से इस एहमान को सोचना पड़ेगा आप जो मेसेज दे रहे आपकी वज़े से पॉलिटिकल माजलाइशन हो गया मुसल्मानों का आप तो उनको दबा रहे हैं उनके सीने पर पैर रखकर आप कह रहे हैं तो इस मुल्क का बाइज़ शेरी नहीं बलकि तो शेकलस बनाया जाएगा इसलिए मैं कह रहा हूँ मैडम कि ये और एक पार्टिशन होने जा रहा है मैडम मैं आपको कैना चारों अंग्रेजी में कहावत है कि दोस्ट डूनोट लरन फॉम हिस्ट्री स्री लंका के दस लाग टेमिलियन्स मदरास में हिंदू नहीं है क्या खत्म को नेपाल में मदेशी नहीं हिंदू नहीं हिंदू नहीं है बताईए अच्छा मैडम ये हम मिनिस्ट साब बता दीजिए कि मैनमार में चिन काचिन अरहकान अरे चंद साल तक अरे इनडिया रिडियो पर काचिन का रिडियो सर्विस चलता था ये चिन लोग कृस्ट्यन मैनमार के आप इन्तजार कर रहे है क्या इंतजार कर रहे है कोन सा स्टेजिया आपकी हर ःतिबार से फेलियर थाबित होगा मेडम इसी लिए मैं इस बिल की मुकालिफत करता हूँ यह हिंदुस्तान के सम्मिदान के खिलाफ है और यह उन लोगों की तोहीन है जिन्होंने इस मुल्क को आजाद करवा है तो संस्तावन की जंग आजादी हो या 1910 में महत्मा गांधी कैसे महत्मा बने मालू मेडम उन्होंने सौथ अफरिका के नेश्टर रिजिसर कार्ड को फाड़ जिया था